दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel the Universal में। आज मैं चैप्टर वन का प्रमेय 1.4 पढ़ाने वाला हूँ। इससे पहले मैं तीन प्रमेय पढ़ा चुका हूँ और उसके जो क्वेश्चंस हैं वो भी मैं बता चुका हूँ। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आपको प्रमेय है, आपको याद रखना है और इसको समझना है किस तरह से ये प्रूव करते हैं, ठीक है। तो प्रमेय 1.4 कहता है रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, तो आप इसको प्रूव करो। तो ये है ना, अगर आप इसको सीख लिए तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको आएगा root three, root five, root seven, कुछ भी हो जो एक अपरिमेय संख्या हो, आप उसके अपरिमेयता को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इसको समझना पड़ेगा। समझने से पहले आपको मैं कुछ टर्म बता दे रहा हूँ जिसको आपको समझना है, ताकि इसको प्रूव करने से, जो प्रूव करने में यूज करेंगे जो भी टर्म्स, आप अच्छे से समझ पाओ, ठीक है। एक है उभयनिष्ठ गुणनखंड और दूसरा है स्वअभाज्य, ठीक है। दो टर्म है, एक है उभयनिष्ठ और स्वअभाज्य। उभयनिष्ठ क्या है कि उभयनिष्ठ गुणनखंड होता है कि मतलब वो संख्या जो दी हुई संख्या को विभाजित कर दे उसको उभयनिष्ठ का गुणनखंड कहते हैं। जैसे फोर बाय सिक्स ले लीजिए, ठीक है। तो ये किससे डिवाइड होगा, दो से डिवाइड होगा, दो दूनी चार, दो तीन छः, टू बाय थ्री। तो इसका फोर और सिक्स का उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या हो गया, उभयनिष्ठ गुणनखंड दो हो गया। ठीक उसी प्रकार से कोई भी नंबर ले लीजिए, जैसे छः और पंद्रह, तो ये तीन से लगेगा, तीन दूने छः और पाँच तिया पंद्रह, तो इसका उभयनिष्ठ गुणनखंड कितना हो गया, उभयनिष्ठ गुणनखंड थ्री हो गया, ठीक है। और स्वअभाज्य क्या है, वो संख्याएं स्वअभाज्य होती है जिसमें common factor एक ही होगा, जैसे टू और थ्री, ये स्वअभाज्य है, क्योंकि अगर दो और तीन को मतलब एक दूसरे से काटेंगे तो कटेगा नहीं, ठीक है। तो एक से कट सकता है, बाकी किसी से नहीं। जैसे फोर और फाइव, ये आपका स्वअभाज्य संख्या, क्योंकि ये किसी से डिवाइड होगा ही नहीं एक के अलावा, तो वो संख्याएं स्वअभाज्य संख्या होते हैं जो कि एक के अलावा किसी से डिवाइड नहीं होते, मतलब कि विभाजित नहीं होते हैं, ठीक है। तो इतना दो टर्म आपको समझना था। अब चलते हैं प्रमेय पे, आपको कैसे सिद्ध करना है, ठीक है। प्रूफ लिखेंगे, देखिए भाषा कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन समझ में आना चाहिए सामने वाले को या एग्जामिनर को किस तरह से आप उसको डील कर रहे हैं, ठीक है। आप मान लेंगे माना रूट टू एक परिमेय संख्या है, ठीक है, जो p बाय क्यू मतलब root two is equal to p by q, जहाँ पे q is not equal to zero के रूप का है, ठीक है, जिस, जिसमें या जिसका, जिसका कोई एक या उभयनिष्ठ, कुछ भी लिख देते हैं, उभयनिष्ठ गुणन खंड है, इसका मतलब ये किसी संख्या से डिवाइड होगा, ठीक है, उभयनिष्ठ गुणनखंड है जिससे विभाजित करने पर ए बाय बी के रूप का आता है, ठीक है, ये लिखेंगे, विभाजित करने पर root two is equal to A by B, जहाँ पे b is not equal to zero, ये कंडीशन हमेशा, अगर बी जीरो हो जाएगा तो नीचे जीरो, तो इसका मान ही कुछ नहीं होगा, ठीक है। Root two is equal to one by two के रूप का करने पर root two is equal to one by one A by B का रूप है, ठीक है। अब क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर टू ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, ठीक है, तो ये हो जाएगा, रीअरेंज करेंगे तो A square is equal to two B square, A square is equal to two B square. इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ ए स्क्वायर जो है टू से डिवाइड होगा। कैसे, मैं बताता हूँ एक्सप्लेन करके, ठीक है। अगर आप बी का कोई भी वैल्यू रखो, कोई भी वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, फोर रखो, अब देखो क्या होता है, तो A square is equal to क्या होगा, टू इंटू वन, दो हो गया, A square is equal to दो के केस में दो दूनी चार, ठीक है, और A square is equal to two into three six. तो यहाँ क्या देखते हैं, टू का सब दो से डिवाइड होगा, ठीक है ना। जो भी मल्टीपल में है तो वो दूसरा नंबर जो पहला नंबर है उस, उससे डिवाइड होगा। जैसे यहाँ पे बी कोई भी नंबर ले लो आप, ठीक है, ये ए स्क्वायर जो है दो से डिवाइड होगा क्योंकि ये इसके मल्टीपल में है। आप यहाँ पे करके भी देख सकते हो, B is equal to one equal A square equal to A square is equal to two into two, दो के केस में चार हो गया, और अगर बी इज इक्वल टू तीन रखते हैं तो A square is equal to six. तो इसका ये मतलब हुआ कि ए स्क्वायर जो है दो से डिवाइड होगा। ऐसे दिख रहा है, लेकिन मैं आपको ये दिखा रहा था कि हाँ ये होता है, इस तरह से चेक करते हैं, ठीक है। तो क्या देखते हैं, यहाँ लिखेंगे अतः ए स्क्वायर दो से विभाजित होगा, ठीक है। और प्रमेय कौन सा प्रमेय पढ़े थे, प्रमेय 1.3 पढ़े थे, बोले थे ना इससे पहले कि आपको प्रमेय को याद रखना पड़ेगा कि 1.3 क्या कहता है, ठीक है। अतः और प्रमेय 1.3 से क्या होगा, ए, ए भी दो से विभाजित होगा, ठीक। इतना समझ गए। अब इतना समझने के बाद अब ये कहते हैं कि दो से विभाजित होगा तो यहाँ पे कुछ वैल्यू आ गया, जैसे मान लो ये टू सी के फॉर्म का आ गया, ठीक है, A is equal to two C, दो से विभाजित तो ए इज इक्वल टू जो A is equal to two C के रूप का होगा, ठीक है। और A is equal to two, two C इसमें रखने पे, ठीक है ना, A is equal to two, two C ऊपर इक्वेशन मान लो कोई एक तो ये A is equal to two C ऊपर इक्वेशन वन में रखने पर, यहाँ पे जो आपको करना क्या, मेहनत क्या करनी है कि आपको भाषा अपने से लिखना है, समझाना है किसी तरह से। अगर आप भाषा राइटिंग का स्किल सीख लिए तो कोई भी क्वेश्चन आपके लिए भारी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि अक्सर बच्चा जो है वो जानता है आंसर निकालना, ठीक है, लेकिन भाषा में पकड़ नहीं है कि किस तरह से लिखेंगे कि मुझे आंसर तक पहुंचना है, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है, ये अपने से लिखिए, आप किताबी भाषा को कभी मत लिखिए या किसी कॉपी मत कीजिए। अगर आपको लगता है कि आप अपने से लिख सकते हो तो ट्राई कीजिए कि अपने से लिख सके, ठीक है।
और ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसका ये मतलब नहीं कि आप इसको कॉपी करें पूरा, आप इससे सीखें कि मतलब क्या कहना चाह रहा हूँ और किस तरह से आपको प्रूव करना है, ठीक है। तो a is equal to two C रखने पे क्या होगा, two C square is equal to two B square, ठीक है। यहाँ से four C square is equal to two B square, यहाँ से दो cancel, two C square is equal to B, sorry B square, ठीक है। अब यहाँ से क्या हुआ, बी भी दो से डिवाइड होगा, बी स्क्वायर भी दो से डिवाइड होगा पहले, अतः बी स्क्वायर दो से विभाजित होगा और प्रमेय 1.3 से बी भी दो से विभाजित होगा। ये विरोधाभास ऐसे पहले क्या माने थे, ए और बी में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, मतलब ए और बी किसी दूसरे संख्या से डिवाइड नहीं होगा। और ये जो दो से डिवाइड हो रहा, ए भी डिवाइड हो रहा और बी भी दो से डिवाइड हो रहा, तो ये क्यों आया ये विरोधाभास? ये विरोधाभास हमें √2 को परिमेय संख्या मानने के कारण हुआ है, ठीक है। अगर हम परिमेय संख्या नहीं मानते तो ये विरोधाभास आता ही नहीं है। विरोधाभास क्या हो गया, इससे पहले हमने क्या बोला था कि ए और बी, ए और बी में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होगा, क्योंकि वो कट के उभयनिष्ठ गुणनखंड सब को प्राइम संख्या है, तो इसमें उभयनिष्ठ गुणनखंड कोई होगा ही नहीं एक के अलावा। लेकिन यहाँ पे क्या हमको आ रहा है, ए और बी का दो से डिवाइड हो रहा, तो इसका मतलब ये मैं जो, जो माना था वो गलत था। अत-, ये विरोधाभास, अतः हमने पाया कि ए और बी का उभयनिष्ठ गुणनखंड दो है, जो, जो कि क्या है, जो कि विरोधाभास है, ठीक है, विरोधाभास है, माना हुआ ए और बी स अभाज्य है इसका। इसको जो माने थे कि ए, ए और बी सअभाज्य है, इसका विरोधाभास मतलब कि मुझे मिल गया। ये क्यों आया? यो ये आया हम लोगों को √2 को परिमेय संख्या मानने पे। यह इसलिए पाया कि हमारा माना हुआ कथन गलत है, इसलिए √2 एक अपरिमेय संख्या है। ये प्रूफ्ड इस तरह से। दोस्तों मैं जानता हूँ कि आप लोगों को भाषा बहुत हार्ड लगा होगा, लेकिन ये आपको अपने से करना है, ठीक है। आप समझिए इसको क्या है, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। इसको आपको बस मतलब समझना है, कॉपी नहीं करना है। किस तरह से समझा रहा है और क्या-क्या है वो समझना आपको, ठीक है। और अपने से लिखना है, इसमें कुछ बड़ी बात नहीं है, इट्स सिंपल, ठीक है। तो आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, और मैं इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन है उसको बताऊंगा। और इसके लिए आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल icon को क्लिक कर दें, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उससे फ़ायदा उठा सकें। Thank you very much.